Good morning dear parents and students मैं हूँ आपकी हिंदी टीचर प्रीति छासटिया। आशा है कि आप सब घर पे सुरक्षित हो। आज का सुविचार है, चुनौतियों को स्वीकार करें ताकि आप विजय के हर्ष का आनंद महसूस कर सके। इसका मतलब है कि आपके जीवन में जब भी चुनौती आती है, चैलेंज आता है, सपोज़ आपके सामने कोई एक काम आया है जो आप पहली बार कर रहे हो, तो आप ऐसा फील करोगे कि ये मुझसे नहीं होगा, पर बिना डरे उसको एक्सेप्ट करो, वो काम आप अच्छे से करो, तो उसके बाद जो विजय मिलेगा आपको, आपको जो जीत मिलेगी, उसका आनंद आप महसूस कर सकोगे, मतलब आप उसको फील कर सकोगे। इसका मतलब है कि हमारे सामने कोई भी नया काम आए तो बिना डरे उसको एक्सेप्ट करो और वो काम अच्छे से कंप्लीट करो। आज हम हिंदी ग्रामर में चैप्टर नंबर थ्री लेंगे। तो लास्ट चैप्टर में हमने सीखा था कि मात्रा होती है स्वर की। हमने सीखा था कि स्वर होते हैं, व्यंजन होते हैं, उसकी मात्राएं होती है। तो आज का हमारा चैप्टर है मात्राएं, शब्द और वाक्य। आपको स्क्रीन पे दिख रहा है ये सब क्या है? हाँ, अभी ये तो आपको आता होगा। ये क्या है? स्वर। स्वर कितने हैं? ग्यारह। ये हम लास्ट वीडियो में सीख चुके थे। स्वर अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ, अम, अह। ओके, अब ये क्या है? हाँ, अभी तो आपको आ गया होगा क्योंकि हमने उसी चैप्टर में सीखा था वर्ण और वर्णमाला। तो ये क, ख, ग, घ ऐसा करके आप श्र तक लिखोगे तो उसको अभी आप लोग क्या बोलोगे? वर्णमाला। यह भी आपको आता है, बराबर? तो इस चैप्टर में हमें सीखना है मात्राएं, शब्द और वाक्य। जो आपने लास्ट वीडियो में स्वर सीखे थे उसकी इस चैप्टर में हम सीखेंगे मात्रा। मात्रा के बाद हम सीखेंगे शब्द कैसे बनते हैं और उसके बाद सीखेंगे वाक्य कैसे बनते हैं। तो हमारा चैप्टर थ्री है मात्राएं, शब्द तथा वाक्य।
व्यंजन वर्ण अपने आप में अपूर्ण होते हैं। जब इनके साथ स्वर जुड़ते हैं तभी ये पूर्ण होते हैं। इसका मतलब है कि अगर आप ब्रैकेट में लिखा है, देखिए क ख, ऐसे अगर आप नीचे जो चिन्ह है उसको क्या बोलते हैं हम, किसी को याद है? वेरी गुड, उसको हम हल चिन्ह बोलते हैं। तो जब आप हल चिन्ह के साथ क ख ग लिखोगे तो वो अपूर्ण है, कंप्लीट नहीं है, ओके। पर जब उसके साथ हम स्वर को जोड़ेंगे तभी वो कंप्लीट होते हैं, पूर्ण होते हैं। अभी आप लोग बोलोगे मात्रा क्या है, तो देखिए लिखा है, मात्रा की डेफिनेशन है स्वरों का जो रूप व्यंजन के साथ जुड़ता है वह मात्रा रूप में जुड़ता है। अभी हमने बात की कि व्यंजन के साथ स्वर जुड़ते हैं तो स्वर सीधे नहीं जुड़ते हैं। सपोज क है तो क के साथ अगर आपको आ की मात्रा लगानी है तो आप क आ ऐसा नहीं लिखोगे, क्या लिखोगे? क आ की मात्रा, तो क्या बनेगा? का। तो स्वर का जो रूप होता है उसको हम मात्रा बोलते, वो व्यंजन के साथ जुड़ता है, ओके। मात्रा समय की अवधि को कहते हैं। ई बोलने में कम समय लगता है, लेकिन ई के बोलने में समय की अवधि बढ़ जाती है। देखिए यहाँ पे लिखा है इस और ईख के बोलने पर ध्यान दें। आपने देखा कि ईख के बोलने में समय अधिक लगता है, समय की मात्रा ज़्यादा लगती है। जब हम किसी अ वाले वर्ण को बोलते हैं तो अंत में अह सुनाई देता है, जैसे कि क, च, प, ज, ये सभी मैंने रीड किया तो उसके पीछे आपको अ ऐसा ध्वनि सुनाई दी, ओके। चलो अभी हम पहले देखते हैं स्वरों की मात्राएं। यहाँ पे आपको एक बॉक्स में स्वर दिए हैं, अ आ ई, जो सब आपको पता है। उसके बाजू में लिखिए मात्रा। अ, अ की मात्रा कौन सी है देखिए तो बॉक्स में दिखाई नहीं देती, सुनाई देती है। अ की देखो मात्रा नहीं लिखिए, पर जब भी आप क ख ग घ वो बोलोगे उसके पीछे आपको अ ऐसा सुनाई देगा, बराबर। तो वो हमें सुनाई देती है पर दिखाई नहीं देती है, मतलब उसकी होती नहीं है, पर कोई भी लेटर आप बोलोगे तो उसके पीछे अ की मात्रा लगी। जैसे कि देखो बॉक्स में दिखा रहा है आपको कि व्यंजन मात्रा के साथ क व्यंजन प्लस अ, अ की कोई मात्रा दिखाई नहीं देती आपको, पर जब दोनों को मिक्स करके आप इक्वल टू करके क लिखाए तो क अ सुनाई दिया।
उसके बाजू में लिखे हैं मात्रा वाले शब्द। क से क्या बना? कलम। कलम मतलब पेन, पेन से लिखते हो आप वो। आ की मात्रा, क प्लस आ की मात्रा का, का से वर्ड बना कान। ई, ई छोटा ई, हम इसको छोटा ई बोलते। क प्लस छोटे ई की मात्रा, तो क्या बना? की, किला। बड़ा ई, बड़ी ई की मात्रा, क प्लस बड़ी ई की मात्रा, तो क्या बना? की, कीड़ा। उ, छोटे ऊ की मात्रा, तो क्या बनता है वर्ड? कुत्ता। आपको ये बॉक्स में ही देखना है, जैसे जैसे मैं रीड करूंगी तो आपको समझ में जल्दी आएगा। अभी उसके नीचे देखिए बड़ा ऊ, बड़े ऊ की मात्रा कैसी है, दिख रही है आपको? तो क्या बनेगा वर्ड? कूड़ा। ऋषि का री की मात्रा, तो उससे वर्ड बना कृपाण। कृपाण मतलब तलवार, आपको पिक्चर में दिख रहा है। उसके बाद आती है ए की मात्रा, क ए की मात्रा केला। फिर अ की मात्रा, क अ की मात्रा कैमरा, जिससे फोटो खींचते हो ना वो। ओ, क ओ की मात्रा वर्ड बना कोयल। औ, क प्लस औ की मात्रा, तो क्या वर्ड बना? कौआ। तो ये हो गई मात्राएं। उसके बाद अम अह के रूप। वैसे तो अम और अह ना तो स्वर है ना तो व्यंजन, पर जब हम शब्द या वाक्य लिखते हैं तो उसमें ये यूज होते हैं, इसलिए उसको अलग से लिया है। अ अनुस्वार तो अम की मात्रा बोलते, क अम कम, कंगन, कंगन मतलब बैंगल्स। अ और उसके पीछे दो डॉट दिख रहे हैं आपको, उसको बोलते अह की मात्रा, ह बोलते उसको। प्रोनाउंसिएशन उच्चारण जब हम करते हैं तो वो दो डॉट है उसको हम क्या बोलेंगे? ह। म प्लस अह तो क्या बनेगा? मह। तो उससे ऊपर वर्ड बनेगा नमः। एक बात आपने नोटिस की कि ह की मात्रा है वो ऑलवेज पीछे आती है। देखिए न म ह, मतलब जो भी वर्ड है उसमें लास्ट में जो लेटर आता है उसके पीछे ही अह की मात्रा लगती है। न के पीछे अह नहीं लगा है, देखिए न म और उसके पीछे दो डॉट है, तो हम पढ़ेंगे नमः, नमः।
उसके बाद मात्राएँ व्यंजन के चारों ओर लगती है। अभी हमने मात्राएँ देखी तो अभी आपको समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पे आपको चार पॉइंट दिए देखिए, व्यंजन के बाद कौन कौन सी मात्रा ऐसी है जो व्यंजन के बाद लगती है? तो देखिए यहाँ पे लिखा है अ, आ की मात्रा तो आ, ब्रैकेट में उसकी मात्रा लिखिए, ओके, और उसके आगे ब्रैकेट के बाहर आपको वो स्वर दिया है। तो कौन कौन सी मात्रा व्यंजन के बाद लगाते हैं हम? आ, बड़ी ई, ओ, औ, चार मात्रा है। जो जो भी आप लेटर लिखते हो, वर्ण लिखते हो, उसके बाद लगती है। आ की मात्रा जैसे कि काम, ई की मात्रा बड़ी ई की मात्रा जैसे कि कील, ओ की मात्रा कोई, औ की मात्रा कौआ। आपको मात्रा भी दी है, स्वर भी दिए हैं और वर्ड्स भी दिए, तो आपको समझ में आएगा। देखिए दूसरा, व्यंजन के ऊपर, अब व्यंजन जो आप लिख रहे हो लेटर, उसके ऊपर कौन सी मात्रा लगती है? ए, ऐ, ऐसी दो मात्रा है जो लेटर के ऊपर लगती है, जैसे कि केला, कैसा, ओके, केला, कैसा, वो सब ऊपर लगती है। उसके बाद देखिए व्यंजन से पहले, अब कैसी मात्रा व्यंजन से पहले लगती है? छोटी ई की मात्रा, किसान, किसान। व्यंजन के नीचे कौन सी मात्रा है जो व्यंजन के नीचे लगती है? छोटा ऊ, कुल, बड़ा ऊ, कूल और ऋषि का री की मात्रा, कृषि, ओके। अब नीचे देखिए र, र व्यंजन के साथ अगर आपको छोटा ऊ और बड़ा ऊ की मात्रा लगानी है तो आप कैसे लगाओगे? नीचे दिख रहा है आपको, देखिए र प्लस ऊ की मात्रा तो रू लिखा है, और र प्लस बड़े ऊ की मात्रा रू। तो र के साथ छोटा ऊ या बड़ा ऊ की मात्रा र के बीच में लगती है। बाकी सब का आपने देख लिया, बराबर। ऊ की मात्रा नीचे लगती है सब में, पर अगर आपको र के पीछे र में लगानी है, र से कोई वर्ड लिखना है और उसमें बड़ा ऊ या छोटा ऊ लगाना है, तो आप कहाँ लगाओगे? नीचे नहीं लगाओगे, सिर्फ र के लिए मैं बोल रही हूँ। र में बीच में आती है, देखिए आपको पिक्चर में दिख रहा है, र लिखा है तो उसमें छोटा ऊ और बड़ा ऊ बीच में मात्रा लगी है, ओके, उसके नीचे नहीं लगती है। उसके बाद स्वर वो स्वर की कौन कौन सी मात्राएँ हैं, ये आपको दिख रहा है। देखो, अ जिसकी मात्रा होती नहीं है, सिर्फ़ सुनाई देती है। आ की मात्रा स्टैंडिंग लाइन, ई की मात्रा छोटी ई जो लेटर के आगे लगती है, बड़ी ई की मात्रा लेटर के पीछे लगती है, ऊ की मात्रा नीचे लगती है। देखो, गुजराती में सात लिखते हो ना, वैसा है, आपको दिख रहा है। बड़े ऊ की मात्रा नीचे उल्टा, ऋषि का री की मात्रा स्मॉल सी लिखते हो ना आप, वो उस टाइप का होता है। देखो आपको पिक्चर में दिख रहा है। उसके बाद ए की मात्रा ऊपर लगती है लेटर के ऊपर, ऐ की मात्रा दो लाइन आती है, वो भी लेटर के ऊपर लगती है। ओ की मात्रा आपको दिख रही है ओ, और औ की मात्रा कैसे लिखते हैं वो भी देख लीजिए, ओके। अम की मात्रा अनुस्वार डॉट करना है, वो भी ऊपर लगती है। और अह की मात्रा जो भी आप लिख रहे हो वो वर्ड खत्म होता है उसके बाद हम लगाते, बीच में नहीं आती, ओके। अह बोलते हैं उसको, ह बोलते हैं। अभी मात्रा समझ में आ गई सबको? अभी आज के आज आपको वो मात्रा सभी रीड करनी है अच्छे से, ओके। अभी हम देखते हैं शब्द। वर्णों के मेल से बहुत शब्द बन सकते हैं, लेकिन सही शब्द वही होते हैं जिनका कोई अर्थ निकलता है। देखो, अभी आपको वर्ण आ गए, मात्रा आ गई, तो अभी आपको उनको मिला के आप कोई भी शब्द वर्ड बना सकते हो, बराबर। उसको अरेंज करके मिला के कोई भी शब्द बना सकते हो, लेकिन सही शब्द वही है जिसका कोई अर्थ हो, जिसका मीनिंग निकलता हो। जैसे कि ग छोटे उ की मात्रा गु, ल आ की मात्रा ला, ब, गुलाब। तो गुलाब का सही अर्थ निकलता है। आप सबने गुलाब देखा है? हाँ, पिक्चर में दिख रहा है। तो गुलाब क्या है? एक फूल का नाम है, फ्लावर्स का नाम है। तो गुलाब सही शब्द है। चलो अभी गुलाब वाला जो तीन वर्ड लेटर थे गु ला ब, उसको हम आगे पीछे कर देते। तो सेकंड वर्ड देखिए, ब, ब लास्ट था उसको बीच में पहले ला दिया, ब प्लस गु प्लस ला, तो कौन सा वर्ड बना? प्लस निकाल दो तो बगुला, बगुला। बगुला सही शब्द है? हाँ, सही शब्द है। उसका कोई अर्थ निकलता है? हाँ, क्या अर्थ निकलता है? बगुला का मीनिंग क्या है? एक पक्षी का नाम है बगुला, जो आपको पिक्चर में दिख रहा है। और उसके बाद वो ही तीन लेटर को वापस आप आगे पीछे कर दोगे तो ला प्लस गु प्लस ब तो क्या बना? लागूब। चलो अब लागूब का कोई अर्थ होता है? पता है आपको कुछ लागूब ऐसा कुछ आता है? नहीं, मतलब ये शब्द बना पर इसका कोई अर्थ, कोई मीनिंग नहीं है, इसलिए यहाँ क्वेश्चन मार्क दिया है। मतलब वो बिना अर्थ का है तो वो शब्द शब्द नहीं कहलाता। ओके, तो शब्दों को लिखने के लिए वर्णों का सही जगह पर प्रयोग करना चाहिए। आप कोई भी तरह से वर्ड बना दोगे और उसका अर्थ नहीं निकलेगा, मीनिंग नहीं होगा, तो वो शब्द गलत हो जाएगा। तो जब भी आप शब्द को लिखो उसको सही वर्ण में सही जगह पर लिखना पड़ेगा, तो ही वो सही कहलाएगा। उसके बाद आता है वाक्य। अभी शब्द बनाना आ गया, अब शब्दों को आप एक साथ रख दोगे तो क्या बन जाएगा? वाक्य। बच्चों, हमने शब्दों के बारे में पढ़ा कि वर्णों के मेल से अगर वर्ण को एक साथ लिख दोगे तो क्या बनेगा? शब्द, जो आगे हमने देखा। अभी ठीक उसी तरह अगर शब्दों को आप सही मेल से अरेंज कर दोगे, शब्दों को एक साथ लिख दोगे तो क्या बन जाएगा? वाक्य। देखिए यहाँ पे कुछ शब्द दिए हैं, जोर, बालिका, रही, से, बोल, है। यदि हम इन सभी शब्दों को मिलाकर एक जगह रख देंगे तो वाक्य बनेगा। जैसे कि देखो, जोर, बालिका, रही, से, बोल, है, एक साथ मैंने रखा, ये वाक्य लग रहा है पर इसका मीनिंग कुछ निकल रहा है, आपको समझ में आया? जोर, बालिका, रही, से, बोल, है, नहीं। लेकिन जब हम इन्हीं शब्दों को, ऊपर वाले सभी शब्दों को वापस सही क्रम में लगाकर एक साथ लिखेंगे तो वह सार्थक वाक्य बन जाएगा। सार्थक मतलब जिसका मीनिंग निकलता होगा। जैसे कि देखिए नीचे लिखा है, बालिका जोर से बोल रही है। अभी ऊपर वाला वाक्य देखिए, जोर बालिका रही से बोल है, वो आपको समझ में नहीं आएगा, बराबर। पर नीचे वाला वाक्य देखिए, बालिका जोर से बोल रही है, तो आपको समझ में आया कि हाँ एक लड़की है वो लाउडली बोल रही है, बराबर। तो अगर आप शब्दों को सही क्रम में नहीं लिखोगे तो वो वाक्य गलत हो जाएगा, उसका मीनिंग नहीं निकलेगा। पर अगर शब्दों को आप सही क्रम में लगाकर बनाओगे तो वो क्या बन जाएगा? वाक्य। वाक्य आप रोज बोलते ही रहते हो, बहुत सारे वाक्य बोलते हो, पर आप सही क्रम में बोलोगे तो ही वो सामने वाला समझ पाएगा उसको। ओके, अभी इस चैप्टर में से हमने मुख्य बातें कौन सी सीखी? पहली तो स्वर जब व्यंजन के साथ जुड़ता है तो मात्रा के रूप में जुड़ता है। मैंने आपको बोला था कि क के साथ ई की मात्रा लगानी है तो बनेगा की। आप डायरेक्ट ई ऐसा क के बाजू में क, ई ऐसा नहीं लिख सकते, उसकी मात्रा को आपको लिखना है, बराबर। व्यंजन के साथ स्वर डायरेक्ट नहीं जुड़ता है, पर उसकी मात्रा जुड़ती है, मात्रा के रूप में वह जुड़ता है। दूसरा पॉइंट है, वर्णों के मेल से शब्द बनते। अगर वर्ण है लेटर्स, उसको आप साथ में लिखोगे सही क्रम में तो क्या बन जाएगा? शब्द। और शब्दों के मेल से वाक्य बनते हैं। अगर शब्दों को सही क्रम में आप लगा दोगे तो क्या बन जाएगा? वाक्य। अभी उसके बाद मैंने आपको पीडीएफ फाइल दी है, तो उसमें आपको ग्रामर की एक्सरसाइज करनी है। ग्रामर का चैप्टर नंबर थ्री है, उसमें एक्सरसाइज नंबर वन, सही उत्तर के सामने सही लगाइए, राइट का निशान करना है। चलो मैं रीड करती हूँ, आपको आंसर बोलना है। व्यंजन से पहले लगने वाली मात्रा कौन सी है? देखिए चार ऑप्शन दिए हैं, ऋषि का री की मात्रा, ऐ की मात्रा, छोट बड़े ऊ की मात्रा और छोटे ई की मात्रा। इन चारों में से कौन सी मात्रा है जो व्यंजन से पहले लगती है? आ गया आपको राइट। कौन सी आएगी? छोटे ई की मात्रा जो शब्द से पहले लगती है। व्यंजन के ऊपर लगने वाली मात्रा कौन सी है? व्यंजन के ऊपर कौन सी मात्रा लगती है? ए की मात्रा, ओ की मात्रा, छोटे ऊ की मात्रा, बड़े ई की मात्रा। कौन सी आएगी? ए की मात्रा। वेरी गुड, ए की मात्रा होती है ना, वो व्यंजन के ऊपर लगती है, तो आपको उसमें टिक कर देना है। दूसरा क्वेश्चन है, प्रश्नों के उत्तर दीजिए। वाक्य कैसे बनते हैं वो अभी आपको आ गया। शब्दों के सही क्रम से क्या बनता है? वाक्य। और शब्द कैसे बनते हैं? वर्णों के सही क्रम से शब्द बनते हैं। ये आपको सिर्फ रीड करना है, ओके। ख, चित्रों को देखिए और सही मात्रा लगाकर शब्द को पूरे कीजिए। आपको पिक्चर दिया है, आपको उसकी मात्रा लगानी है सिर्फ। क और ल लिखा हुआ दिया है आपको, तो आपको सिर्फ मात्रा लगानी है। तो कौन सा आएगा पहला वर्ड? कील, जो दीवार में लगाते हैं ना हम, कील, वो। दूसरा आएगा भाला, आ की मात्रा लगेगी। तीसरा आएगा क, ए की मात्रा, ल, आ की मात्रा, केला। आपको पिक्चर देख के ही पता चल जाएगा कि कौन सा वर्ड है ये।
चौथा कौन सा है? थ, आ की मात्रा, ल, बड़ी ई की मात्रा, थाली। म, आ की मात्रा, ल, आ की मात्रा, माला। न, द, बड़ी ई की मात्रा, नदी। ओके, सिर्फ़ मात्रा लगानी है। ग, चित्रों के नाम लिखो। आपको चार पिक्चर दिए, आपको देखते ही पता चल गया कि इसका नाम क्या है, बराबर? चलो, पहला क्या है? ट, ओ की मात्रा, प, बड़ी ई की मात्रा, टोपी। दूसरा, ह, छोटे ई की मात्रा, र, न, हिरन। थर्ड वन, अ अनुस्वार की मात्रा, अंग, ग, बड़े उ की मात्रा, गु, र, अंगूर। अंगूर, ग्रेप्स। और लास्ट, ग, म, ल, आ की मात्रा, गमला। घ, दिए गए चित्रों को देखकर वाक्य बनाइए। यहाँ पे आपको पांच पिक्चर दिए हैं, आपको देखना है पिक्चर में आपको जो दिख रहा है वो सेंटेंस आपको खुद बना के लिखना है। पहला, बंदर है, दिख रहा है बंदर, तो मैं ऐसा लिख रही हूँ, बंदर केला खा रहा है। पहला सेंटेंस क्या आएगा? बंदर केला खा रहा है। दूसरा, मोर सुंदर पक्षी है। इसके अलावा भी आप मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है ऐसा भी लिख सकते हो। मतलब आपको पिक्चर में जो दिख रहा है आप खुद का बना के भी लिख सकते हो। थर्ड वन, कोयल कूकती है, ये वाक्य बन गया, कोयल कूकती है। फोर, पतंग उड़ रही है, पतंग उड़ रही है। मछली तैर रही है, मछली तैर रही है। ये पांच मैंने दिए हैं, आप खुद से भी बना के सेंटेंस लिख सकते हो। Okay, thank you, have a nice day.